नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल इंक्रिडिबल एंड ब्यूडिफुल इंडिया यनि ही अतुलिये और खूबसूरत भारत में आपका स्वागत है किर्पिया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ये लाल बटन दबा कर और बगल वाली ये घंटी भी बजा दें ताकि आप तक हमारा नया वीडियो सबसे पहले पहुँचे धन्यवाद दोस्तों खूण और विर्यद हातू बढ़ाने के लिए सबसे सरल और आसान उपाए हैं या आजकाल के इस्तरी पुरुष अक्सरी खूण की कमी और ताकत कमजोरी से ग्रस्त हैं पुरुषों में विर्यद हातू की बीमारी आज बहुत बड़ी समस्या बन गई है ऐसे में आप या बिल्कुल साधारन सा पुर्योग करके अपने रक्त की कमी और विर्य की कमी को बड़ी आसानी से दूर कर सकते हैं इसके लिए आपको चाहिए गन्ने का रस या गुड आवला और शहद आईए जान लेते हैं कि यह पुर्योग कैसे करना है दोस्तों इसका पुर्योग जब गन्ना हो तो गन्ने के रस के साथ या फिर गन्ना ना हो तो उस समय गुड के पुर्योग के साथ करना है विर्यद हातु को बढ़ाने वाला हर रोज भोजन के बाद 15-20 ग्राम गुण को आवलों के 2-4 ग्राम चुण के साथ सेवन करने से विर्यदी होती है तथा ठकान, रक्त पीत, खुनी पित, जलन, दर्द और मूत्र कच्छ पिशाव करने में कश्ट या जलन होना आधी रोग नश्ट होता है ऐसा आप रोजाना करेंगे तो आपको जीवन में कभी भी दोबारा ऐसी शिकायप नहीं आएगी खुन की कमी और ताकत बढ़ाने के लिए अगर गन्य का मौसम हो तो एक गलास गन्य के रस में पांच ग्राम आवने का रस और पांच ग्राम शहद मिला कर पीने से खुन की कमी दूर हो जाती है और अगर गन्य का मौसम ना हो तो गुड का नियमित सेवन सोड़ी सौफ के साथ जरूर करें गुड़ खाने से शरीर में आरेन की कमी पूरी होती है और ये प्रयोग महिलाओं के लिए भी अत्यांतमात पूरा है विशेश अगर किसी को स्टोन की समस्या ना हो तो उप्रोक्त जूस में गेहों के दाने के समान चूना मिलाकर पीने से सिर्फ दस दिन में ऐसा प्रभाव आएगा जैसे शरीर का नव निर्मान हो चहरा लाल टमाटर जैसा हो जाएगा धन्यवाद